दोस्तों जब से फेसबुक का क्रिएटर स्टूडियो विलुप्त हुआ ना ससुरा, तब से जो है फेसबुक वीडियो पर thumbnail ही नहीं लग रहा है दोस्तों। लेकिन ऐसी बात नहीं है कि thumbnail नहीं लगेगा, thumbnail लगता है, लेकिन बहुत लोगों को नहीं पता है कि thumbnail कैसे लगाया जाता है फेसबुक वीडियो पर। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ लाइव दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आपको अपने फेसबुक वीडियो पर thumbnail को लगाना है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग दोस्तों साइड में देखिए, यहाँ पर हमारे फ़ोन का जो है स्क्रीन रिकॉर्डर चालू है। तो सबसे पहले आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र में। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा अभी हमारे फ़ोन में जो है क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आपको दोस्तों क्या लिखना है, जो मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा आपको वही लिखना है, Meta business suite. Meta business suite लिखकर आपको सिंपली जो है सर्च कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको जो है नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर फेसबुक बिजनेस मैनेजर करके यहाँ पर लिखा हुआ है। तो सिंपली आपको इस पर जो है क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे, और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जब आप यहाँ पर पहली बार क्लिक करोगे ना, तो आपको अपने फेसबुक आईडी का जो है आईडी पासवर्ड डाल के आपको अपने फेसबुक आईडी को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद जो है आपका यहाँ पर पेज लॉगिन हो जाएगा, या फिर यहाँ पर आप लोग देखिए पेज लॉगिन हो गया है। और यहाँ पर आप लोग देखिए आपको कोने पे दिखाई देगा, यहाँ पर आप लोग देखिए मेटा बिजनेस सुइट, और यहाँ पर आपको जो है प्रोफाइल भी दिखाई दे रही है Bheem Raj नाम से। तो यहाँ पर आप लोग क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपके जो है फेसबुक आईडी के साथ जितने भी यहाँ पर जो है पेज बने होंगे यहाँ पर शो हो जाएंगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो आपको अपने उस पेज को सिलेक्ट करना है जिसके वीडियो पर आप जो है thumbnail लगाना चाहते हो। तो यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हो मेरा जो है पेज यहाँ पर लॉगिन है। अगर आपके में ये पेज ओपन नहीं हो रहा है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, इस पर भी मैं जो है वीडियो बना दूंगा। तो उसके बाद आपको करना क्या है, चलिए मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर आपको दिखाई देगा कंटेंट का ऑप्शन। तो यहाँ पर आपको सिंपली जो है क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप कंटेंट पर क्लिक करोगे ना, आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आप लोग देखिए मेरे फेसबुक पेज पर एक वीडियो अपलोड है, एक वीडियो अपलोड है, क्योंकि मैंने दोस्तों आपको दिखाने के लिए, केवल आपको जो है दिखाने के लिए यहाँ पर मैंने वीडियो अपलोड किया है। और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप जो है thumbnail लगा पाओगे। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर जो है क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देखिए जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर हमारे सामने कुछ ऐसे पेज ओपन हो गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है थ्री डॉट दिखाई देगा, यहाँ पर आपको जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा एडिट पोस्ट। चलिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देखिए एडिट पोस्ट यहाँ पर लिखा हुआ है। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पर सब कुछ मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, नहीं तो आप लोग कहोगे कि भाई यहाँ पर आप जो है वीडियो को कट करके दिखा रहे हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा, आप लोग देख सकते हो वीडियो ऑप्शंस, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है वीडियो ऑप्शंस पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर टाइटल डाल डालने के लिए है, टैग डालने के लिए है, कैप्शन, thumbnail, सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा चेंज thumbnail, यहाँ पर आप लोग देखिए चेंज thumbnail, तो यहाँ पर आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको दिखाई देगा अपलोड इमेज, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर आप चाहो तो जो है वीडियो से भी, यहाँ पर आप जो है वीडियो के अंदर से भी आप क्लिप ले सकते हो thumbnail के लिए, बट यहाँ पर आपको अपलोड करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आपको अपलोड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से दिखाई देगा अपलोड इमेज, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से मैं जो है thumbnail को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देखिए thumbnail यहाँ पर सेट हो गया है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको दिखाई देगा सेव का बटन, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे ना, आपका जो है thumbnail सेव हो जाएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर प्रीव्यू आपके सामने आ गया है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो थम <coughs> thumbnail भी यहाँ पर लग चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से मैंने चुटकियों में अपने जो है Facebook video पर thumbnail thumbnail लगा दिया है और आप लोग भी सीख चुके हैं कि किस तरीके से Facebook video पर thumbnail लगाया जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने Facebook video पर thumbnail को लगा सकते हैं। I hope आप लोग सीख चुके हैं कि किस तरीके से thumbnail लगाया जाता है Facebook video पर। दोस्तों अगर आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो रही है, आप यदि जो अपने Facebook video पर thumbnail नहीं लगा पा रहे हैं, तो सिंपली आप जो है वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जो है अपना प्रॉब्लम जो है कमेंट कर दीजिएगा, उसके ऊपर भी सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।